हाँ हाँ हुँप म्यूजिक इंड़स्ट्री में दो कंपनियां ऐसी है दो नंबर की कंपनियां है नंबर दो की कंपनियां नंबर पर नाजाते एक तो है टी सीरिस नाम तो टीसीज है लेकिन स्ट्रगलर लोगों को चाय तक नहीं बूस्ती है यह है टीसीरीज बार से टीसी सीरीज अंदर से वेप सीरीज और दूसरा है जी म्यूजिक यह में तो बहुत कुछ है लेकिन नहीं चोड़ों तो यह कंपनिया जब से आई है आप देखिए कितना गिर गया है कि आप देखें एक जमाने में Ε principra mêsब्व मुझिक करता था आदमी रोटी बनाते वर रोटी घाते वर सुनता था उसके बाद दौर ठेंज हुआ कैसेट आ गई कैसेट आदमी सुनता था तो मुझिक के प्रती इंसलत बढ़्चेट ते तंद profoundlyặtी तकाद श्रूंष थी त्फिर में सुनता था आगी यह दो कि भी मेरे हैटे यह उसी नियुक्डिक हो एंजिक साथ ऑब मेंजिक का बेसी है और ऑफ में इस चीप होगह पारिशान वह खिशने बन मॹह परिशान लेबल भी ऐसा कि पता नहीं कौन सा लेबल है कौन सा लेबल दें इनको रिव्क्स इतना गंदा बनाते हैं मतलब ही होता है कि पुरानी composition को लेकि उसकी position कम करना composition to position कम composition प्रिमिक्स मतलब पुराने मिज्र रोने साभ लक्रणी ऍना अच्छे गाने गवाय और इनोंने रिमिक्स बना कि उसको करीमा कौन aos कहते थे हैं एक इसा तो पूरान जमने गाने बहुत अच्छे हैं और मिसमें आप इनकी इज़त खराब करते हैं इने खराब करते हैं मतलब पुराने गाने सुनकर मन करता था है कितना अच्छा लगता था है दिल करता तक गाते रहो गाते रहो गाते रहो गाओ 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 अभी तो भैसे हैं अभी तो गाएं नहीं भैसे लगते हैं मुकेश जी महद्र कबूर साथ इनके गाने सुन सुनके हिंदुस्तान जिया है हिंदुस्तान आगे बड़ा हिंदुस्तान को मोटिवेशन मिला है आप यह सिंगर कौन है जो रिमिक जात हैं मतलब चैन सुकुन सब खत्म हो गया है और यह जो बड़ा कंपनिया है भूशन को मार के पाद़ डीविया शक्ति है और जिनके पास है उनको लगता है कि हमर पास सबसे बड़ा भूशन और बूचन थे संपियो कौई उप唱 तered जिर एक The Sean ओ कि देंगे कहां से इज़त तो वही दे सकता है जिसके पास इज़त होती है जी हाँ इतना म्यूजिक का बुरा टाइम खुदा कसम पहले कभी नहीं तक पहले म्यूजिक कमपनी का नाम मतलब HMV हुआ करता था अब म्यूजिक कमपनी का नाम मतलब HIV हो जैसा फिल हो रहा है लोगों है देखा होगा वह स्पीकर के आगे लौट स्पीकर के आगे कुत्ता गाना से राइट एक लोगो था हैज यार बड़े और लेजंडरी सिंगर्स का गाना गवाते हैं composer का गाना ग्यावाते हैं आप उनका credit भी देते आपको अब उनको credit भी नहीं देते हैं हम मतलब आपका कोई credit नहीं है तुनिया में आपका कोई credit नहीं है कुछ नहीं music industry उनके हाथों में आ गई है सुनने में बड़ी शर्म आती है कि जिस company का music company में music के लाओ बाकी सब knowledge हैं उनको सिर्फ music का ही knowledge नहीं तो भाया सिर्फ पैसा ही कमाना था धंदा ही करना था बत्तमीजियां ही करनी थी तो कोई और काम कर लेते हैं कोई कोटा सरकारी कोठा सरकारी सब बाता गुल कि दुनिया में आ के फन की दुन्या में अके फन की दुनिया में एपने आपना सब गुष इस इंडस्टी को दिया था जिसके वज़ह से इंडस्टी जीड़ो से ही रहो ही थी inform City और यह कभी नमत भूलिया कि मुजिक इंडस्टी को उसा कि को सकारत्म करने में पॉजिटिव करने में घूर्च अब बढ़ पहके के ज़री जगये method है कि happier गे अप general नॉलिज्ग भी ठीक भी रहेंगे और हमेशा कि हमारे दि.- कुआ कि मुझी कंपोजरों मिची कमपणी वालों कि यह एक गाना कि कि दस-दस सिंगर से कवाते हो पिर एक को चुनते हो तो ऑला सिंगर से गवाकर एक सिंगर को रखते हो तो क्या ये सोला सिंगार है हो भी बड़ा खुश होता कि मैं सोला सिंगार हो गया हूं ऐसा मत करो म्यूजिक का मतलब होता है सरगम लेकिन आपकी वज़े से दुनिया जहिल रही है हर गम प्लीज धान रखिए अपना भी धान रखिए क्यों कि म्यूजिक एंडस्टी का अगर इस तरह से होगा पतन तो ये मत भूलिये म्यूजिक एंडस्टी वालो कैसेट की दुनिया की बात कर रहा हूं टेपरिकॉर्ड की दुनिया का बंदा हूं इसलिए कह रहा हूं कि म्यूजिक एंडस्टी को रिवाइंड बटन कभी नहीं भूलना चाहिए ये मत भूलना चाहिए कि म्यूजिक के साथ एक रिवाइंड का बटन भी आता है जादा फॉरवर्ड बनने के कोशिश मत करो वरना रेवाइंड कर दिये जाओगे पिर क्या होगा तो इसलिए मैं कहता हूं नए सिंगर के लिए भी कहता हूं भाई मेहनत करो अच्छा नया काम करो ने कम पुझे रेमिक्स मत गाओ रेमिक्स गाकर तुम अपने टैलेंट को ख साइल हमेश हमें प्रेरना देता रहेगा और मोदी जी भी कहते हैं मन रे गाह मन रे गाह मगर पूराने गाने गाह रेमिक्स मत गाह रे मन रे गाह वह गी संगीत हमारे जीवन का एक भाग है एक हिस्सा है यही हमारे जीवन का किस्सा है हम सुख में गाते हम दुख में गात हैं मौत में गाते हैं हम हर emotion में गते हैं और यह emotionless हमारे उस emotion को चीनना चाहते हैं कहते हैं कि हमारा नया बढड़े में नि गा सकते वह फार फ़ला जगर नहीं गा सकते फ़ला जगर सूर बने तुम्हारा हिला हुआ सूर है उसको जोड़ो सूर को मिलाओ साथ सूर जब मिल जाएंगे तो हम साथ साथ आ जाएंगे यही positive message के साथ मैं आपको सलाम करता हूँ और सुधर जाए जो सुधर जाता है वो दुनिया में रह जाता है वरना सिधार जाता है सिधार जाता मतलब यह नहीं कि दुनिया से लजाता है मार्केट से आउट हो जाता है पहले के ज़वाने गाने मार्केट में बसते थे क्योंकि वो मार्केट के गाने थे आज की गाने मार्केट में नहीं बसते हैं क्योंकि वो मार्केट से आउट गाने सो मार्केट बनाईए मार्काट मत बनाईए लव यू आल मैं हो सुनिल पाल और एक ही बात कहूंगा गाता रहे सबका दिल और म्यूजिक ही है सबकी अच्छा म्यूजिक है सबकी मन्जिल लव यू आल सबकी अच्छा म्यूजिक अच्छा म्यूजिक